दोस्तों जहां नासा 1958 में बनी थी और भारत के अपनी स्पेस एजनसी इसरो के स्थापना 15 अगस्त साल 1969 में हुई थी तब उस समय दुनिया के अलग-अलग देशों में स्पेस एजनसी इसका ट्रेंड जो रो शोरो से चवरा था लेकिन इस रेस में सबसे पीछे अगर कोई देश कहा जा सकता था तो वह था चाइना जिसने इसरो के स्थापना के दो दशक बाद भी अपनी खुद की स्पेस एजनसी का मोह नहीं देखा था स्पेस निसके उस दौर में चाइना की हालत कुछ ऐसी थी कि कोई भी उसकी और देखता भी नहीं था और तभी अचानक से 22 सपरेल साल 1993 के दिन सी एने से यानिकी चाइना नैशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन के स्थापना हुई और देरी से अंदरिक्ष में अपने कदम रखने के बावजूद भी चाइना की इनोवेटिव लोगों ने ठान लिया था कि अब वह ऐसी गदी से विकास करेंगे कि कि अब साल बीटते गए और वो वो चीजें हुटते गए जिसके बार में किसी ने कलबना भी नहीं की थी फिर चाहें वो साल 2019 में फार साइड आप दा मून तक पहुंचना हो या फिर साल 2021 में अपने रोवर को मंगल की सतर पर उतारना